हरदोई गौसगंज के निवासी आजाद आलम ने बताया कि गौसगंज सरकारी पशु चिकित्सा के पास सात महीने से उनकी साइकिल मरम्मत की दुकान थी, जिसको राजनीतिक संरक्षण व पुलिस की मिलीभगत से दबंग जाहिद ने गिरा दिया, जिससे दुकान बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई है। पीड़ित ने चौकी इंचार्ज गौसगंज को प्रार्थना पत्र दिया, लेकिन पुलिस प्रशासन उल्टा उन्हें ही दो से तीन घंटे थाने में वो चौकी में बिठाए रखते हैं और विपक्षियों को चौकी तक नहीं बुलाते, जिससे पीड़ित आजाद आलम दर दर की ठोकर खाने को मजबूर है। साइकिल की दुकान से उसकी रोजी रोटी चलती थी, वह भी अब क्षतिग्रस्त होने के कारण बंद हो चुकी है, जिससे पीड़ित अब प्रशासन से न्याय की गुहार मांगता है और दर दर भटक रहा है। चंदगीराम मिश्रा के।